हेलो एवरीवन, जय हिंद। ICC physical education YouTube channel पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज की वीडियो उन सभी स्टूडेंट्स के लिए इम्पोर्टेंट है जो बीपीईएस करना चाहते हैं, BPEd MPEd में एडमिशन लेना चाहते हैं। ठीक है, हमारे इंस्टाग्राम पर कई स्टूडेंट्स मैसेज करके पूछते हैं कि हमें BPED करना है, एडमिशन की प्रोसेस क्या रहेगी, बीपीईएस के बाद MPED कर सकते हैं क्या, ऐसे और भी कई क्वेश्चन जो कि यूट्यूब चैनल पर भी कमेंट्स में बच्चे पूछते हैं, साथ ही इंस्टाग्राम पर भी मैसेज करके पूछते हैं। तो उन सभी क्वेश्चंस का आंसर इस वीडियो में आपको दिया जाएगा। ठीक है, BPEd, MPEd, BPES, BEd की एडमिशन प्रोसेस क्या रहेगी, कैसे आप एडमिशन ले सकते हैं, ओवरऑल इन्फॉर्मेशन आपको इस वीडियो में दी जाएगी। ठीक है, तो इसी तरह आप वीडियो में बने रहें और वीडियो को बिना स्किप करे अच्छे से पूरा समझे, क्योंकि बहुत सारे बच्चों का डाउट रहता है कि क्या BPEd में एडमिशन लेने के लिए सर्टिफिकेट की ज़रूरत रहती है, MPEd में एडमिशन लेने के लिए सर्टिफिकेट चाहिए रहता है क्या, बीपीएस में सर्टिफिकेट की ज़रूरत रहती है क्या। साथ ही अगर आपके पास आपने बीए बीएससी कर रखा है, बीकॉम कर रखा है, उसके बाद आप BPED करना चाहते हैं तो कैसे कर सकते हैं। ऐसे कई क्वेश्चन कई स्टूडेंट्स के जो कि हमसे पूछे गए थे। ठीक है, तो आपका भी कोई क्वेश्चन हो इस वीडियो के रिगार्डिंग तो आप जो है इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में हमसे पूछ सकते हैं। तो आइए देखते हैं कि एडमिशन जो है 2023-24 के लिए शुरू होने वाले हैं कुछ ही दिनों में। जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं 25 मई 2023 से 2 जून 2023 तक जो है फर्स्ट काउंसलिंग आपके यहाँ पर होगी। ठीक है, रजिस्ट्रेशन होगा। एडमिशन की क्या क्या प्रो, प्रोसेस रहती है वो भी हम समझेंगे, कब जो है आपको सीट अलॉट होगी, ठीक है, और कब आपका फिजिकल टेस्ट होगा, सारी इन्फॉर्मेशन आपको इस वीडियो में मिलेगी। फर्स्ट काउंसलिंग जो है यहाँ पर स्टार्ट होने वाली है और जो वेबसाइट है जिसके द्वारा आप जो है रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं वो है तेईस चौबीस के लिए ई प्रवेश M P online dot G O V dot in. ठीक है, आइए देखते हैं गवर्नमेंट का ऑफिशियल नोटिस। फ्रेंड्स, वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप चैनल पर नए हैं, अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सो प्लीज़ पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर ऑन करें, क्योंकि एडमिशन जो है स्टार्ट हो चुके हैं और काउंसलिंग डेट में जो भी चेंजेस होगा, जो भी अपडेट्स होगी, टाइम टू टाइम आपको यहाँ पर मिलती रहेगी। ठीक है, और साथ ही बाय the way कभी वीडियो बनाने का टाइम नहीं मिल पाता है तो शॉर्ट वीडियो के थ्रू जो है हम आप तक इन्फॉर्मेशन पहुंचाएंगे। और आप जो है शॉर्ट वीडियो के साथ कम्युनिटी पोस्ट पर भी ध्यान दें। ठीक है, हमारे यूट्यूब चैनल पर कभी-कभी कम्युनिटी पोस्ट पर भी आपको जो है डेट के रिगार्डिंग या फिर छोटी-छोटी जो भी इन्फॉर्मेशन होगी वो वहाँ पर भी हम आपको अवेलेबल करवा देंगे। ठीक है, तो आप जो है कम्युनिटी पोस्ट चेक करते रहें, क्योंकि जून का पूरा महीना एडमिशन को लेकर है, ठीक है। जून जुलाई में आपको एडमिशन मिल जाएगा। जो भी बच्चे पिछले साल से इंतज़ार कर रहे हैं एडमिशन के लिए उन सभी को, तो आप अपने दोस्तों को भी शेयर कीजिए जो भी करना चाहते हैं, ठीक है। BPEd, MPEd, बीएड जो भी कोर्स करना चाहते हैं उन्हें आप इस वीडियो को शेयर कीजिए, उन्हें बताइए कि एडमिशन शुरू होने वाले हैं और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। स्टूडेंट्स, ये वीडियो थोड़ा लंबा हो सकता है क्योंकि इस वीडियो में नोटिस के आधार पर आपको जो भी इन्फॉर्मेशन है वो सभी आ, बताई जाएगी, ठीक है। आज सुबह एक स्टूडेंट ने क्वेश्चन किया था कि क्या बिना सीयूईटी एग्ज़ाम के मैं BPED कर सकता हूँ? तो जी हाँ, बिल्कुल आप बिना कोई एंट्रेंस एग्ज़ाम के BPED कर सकते हैं, MPED भी कर सकते हैं, ठीक है। ये जो एडमिशन हो रहे हैं इसमें सीयूईटी का एग्ज़ाम देना ज़रूरी नहीं है, ठीक है। ये काउंसलिंग के आधार पर आपका एडमिशन यहाँ पर हो रहा है, ठीक है। तो ये एडमिशन किन किन के लिए हैं यहाँ पर आप देख सकते हैं। ये है बीएड के लिए, एमएड के लिए, BPEd, MPEd, BA MEd, साथ ही बीए बीएड, बीएससी बीएड, ठीक है। और बीएड के लिए ये जो 2023-24 में प्रवेश प्रक्रिया हेतु समय सारणी, यहाँ पर कार्य का विवरण है, निर्धारित तिथियाँ हैं कि कब से कब तक आपकी जो है फर्स्ट काउंसलिंग होंगी, सेकंड काउंसलिंग होंगी। काउंसलिंग का मतलब यहाँ पर है कि आप एडमिशन के लिए जो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करवाते हैं उसकी डेट, ठीक है, साथ ही आपके डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन की डेट, वो सभी, ठीक है। तो फर्स्ट पॉइंट में आप यहाँ पर देखें कि प्रथम चरण में जो है पहला पॉइंट में दिया है आवेदकों द्वारा ऑनलाइन पंजीयन एवं शिक्षक संस्थानों का चयन वरीयता व्यक्त करना। 25 मई 2023 यानी कि गुरुवार से 30 मई 2023 मंगलवार तक आपको जो है ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करना है, ठीक है। वेबसाइट हमने बताई दी है आपको। और जब आप ऑनलाइन पंजीयन यहाँ पर करोगे तो आपको जो है कौन से कॉलेज से आपको कोर्स करना है, ठीक है, कौन से कॉलेज से आप करना चाहते हो, कौन सी यूनिवर्सिटी से करना चाहते हो, ये आपको सिलेक्ट करना होगा जब आप फॉर्म अप्लाई करेंगे तब, ठीक है। तो ये पाँच दिन आपको यहाँ पर फॉर्म फॉर्म अप्लाई करने के लिए दिए गए हैं। साथ ही निर्धारित हेल्प सेंटर द्वारा होकर दस्तावेजों का ऑनलाइन सत्यापन, अपठनीय दस्तावेजों के आवेदकों द्वारा निकट के हेल्प सेंटर में उपस्थित होकर सत्यापन कराना। जब आपका रजिस्ट्रेशन हो जाएगा, आप कॉलेज सेलेक्ट कर लोगे, उसके बाद जो है आपका वेरिफिकेशन होगा, ठीक है। वेरिफिकेशन की डेट यहाँ पर है 26 मई 2023 से 2 जून 2023 शुक्रवार तक, ठीक है। वेरिफिकेशन के बाद थर्ड प्रोसेस जो है वो है BPEd MPEd पाठ्यक्रम हेतु। बीएड के लिए नहीं है ये, बीए बीएड के लिए नहीं है, ये ओनली जो है BPED और MPEd स्टूडेंट के लिए है। इसमें जो है क्रमशः फिटनेस, प्रोफिशिएंसी टेस्ट निर्धारित हेल्प सेंटर पर होंगे, जहां पर आपका वेरिफिकेशन होगा, ठीक है, वहीं पर आपका जो है फिटनेस टेस्ट भी होगा, प्रोफिशिएंसी टेस्ट भी होगा, ठीक है। डेट सेम दे दे रखी है यहाँ पर छब्बीस पाँच दो हज़ार तेईस से दो जून 2023, ठीक है, शुक्रवार शाम पाँच बजे तक आपका जो है फिजिकल टेस्ट होगा। अब बात आती है कि फिजिकल टेस्ट में क्या क्या पूछा जाएगा, ठीक है, प्रोफिशिएंसी टेस्ट में आपसे क्या करवाया जाएगा, ठीक है, तो इसकी इन्फॉर्मेशन भी नेक्स्ट वीडियो में हम आपको दे देंगे कि इसकी तैयारी आपको कैसे करनी है, ठीक है। इसके बाद फोर्थ पॉइंट दिया है हेल्प सेंटर द्वारा फिटनेस प्रोफिशिएंसी टेस्ट के आधार के अंकों की प्रविष्टि। जब आपका फिजिकल टेस्ट हो जाएगा उसके बाद आपको कितने मार्क्स मिले हैं, ठीक है, इसकी जानकारी मिलेगी आपको छः जून दो हज़ार तेईस शनिवार को, ठीक है। आप जब फिजिकल टेस्ट देंगे तो आप उसमें पास हुए हैं या नहीं हुए हैं, कि, किसको कितने नंबर जो है फिजिकल टेस्ट में मिले हैं, वह इन्फॉर्मेशन आपको तीन जून 2023 को मिलेगी। इसके बाद फिफ्थ पॉइंट है आपका यहाँ पर समेकित मेरिट सूची का प्रकाशन। जो मेरिट लिस्ट आएगी, जिन्होंने रजिस्ट्रेशन किया, फिजिकल टेस्ट दिया, वेरिफिकेशन करवाया, उनकी मेरिट लिस्ट आएगी पाँच छः दो हज़ार तेईस, यानी कि पाँच जून सोमवार को मेरिट लिस्ट आ जाएगी। और मेरिट एवं वरीयता अनुसार प्रथम चरण में सीट आवंटन, आपको पता है BPEd MPEd में सीट लिमिट रहती है, ठीक है, तो मेरिट के अकॉर्डिंग जो सीट मिलेगी वो आ, आपको बता दिया जाएगा दस जून शनिवार को बता दिया जाएगा कि आ, कौन से स्टूडेंट को जो है फर्स्ट काउंसलिंग में BPEd MPEd में सीट मिली है, ठीक है। सेवन नंबर का पॉइंट यहाँ पर है आवेदक विद्यार्थी द्वारा प्रवेश हेतु निर्धारित शुल्क का पचास प्रतिशत ऑनलाइन भुगतान किया जाना है। इसके लिए आपको टाइम दिया जाएगा दस जून से चौदह जून तक, चार दिन का। इसका मतलब यहाँ पर यह है कि आपने रजिस्ट्रेशन करवाया, वेरिफिकेशन करवाया, आपका फिटनेस हो गया, मेरिट लिस्ट में आपका नाम आ गया और आपको जो है सीट अलॉट हो गई कोर्स के लिए, ठीक है, BPEd MPEd के लिए। तो आपको जो है आपकी जो भी शुल्क रहेगी, ठीक है, जितनी भी फीस रहेगी आपकी, BPEd में एडमिशन लिया तो BPED की, MPEd में एडमिशन लिया तो MPEd की, जो भी आपकी फ़ीस है उसका पचास प्रतिशत आपको इन चार दिनों के अंदर जो है ऑनलाइन भुगतान करना ज़रूरी है, ठीक है। आपकी पचास परसेंट फ़ीस जमा करवाना यहाँ पर अनिवार्य है। अगर आप नहीं करवाते हैं तो आपका एडमिशन मान्य नहीं होगा और आपको जो सीट मिली है वह रिक्त हो जाएगी, ठीक है, और नेक्स्ट काउंसलिंग में किसी और को मिल जाएगी। यहाँ पर दिया है प्रवेश निरस्तीकरण जो है दस जून शनिवार से पंद्रह जून गुरुवार तक, यानी कि ऐसे स्टूडेंट जो फीस सबमिट नहीं करते हैं या फिर एडमिशन नहीं लेते हैं, ठीक है, उनका प्रवेश निरस्त कर दिया जाएगा। और लास्ट पॉइंट यहाँ पर है प्रथम चरण पश्चात महाविद्यालय में रिक्त सीटों की उपलब्धता सोलह जून को शुक्रवार शाम छः बजे तक जो है कॉलेज में कितनी सीटें जो है भरी है, कितनी सीटें खाली है, मतलब आ, कितने स्टूडेंट का एडमिशन हो चुका है और कॉलेज में अभी कितनी सीट अवेलेबल है सेकंड काउंसलिंग के लिए, ये जो है सोलह जून को पता चल जाएगा, ठीक है। ये हुई फर्स्ट काउंसलिंग की बात। अब आती है सेकंड काउंसलिंग। ऐसे बच्चे जो फर्स्ट काउंसलिंग में जो है फॉर्म अप्लाई नहीं कर पाते हैं या जो है कम सीट होने की वजह से आपको एडमिशन नहीं मिल पाता है, उनके लिए सेकंड काउंसलिंग चांस है कि वो फॉर्म अप्लाई करें, ठीक है। और सेकंड में भी अगर नहीं हो पाता है तो थर्ड काउंसलिंग भी है फॉर्म अप्लाई करने के लिए, ठीक है। तो हम सेकंड काउंसलिंग के बारे में यहाँ पर देखते हैं। स्टूडेंट्स, जो भी आपका डाउट हो, जो भी क्वेश्चन हो, आप इस वीडियो के कमेंट में हमसे पूछ सकते हैं। अगर आपको कोई चीज़ समझ नहीं आ रही है, ठीक है, आ, कहीं पर आपको प्रॉब्लम्स हो रही है समझने में, तो आप हमसे पूछ सकते हैं। साथ ही ICC physical education Telegram group, ICC physical education Instagram ID पर आप हमसे जुड़ सकते हैं। जो भी क्वेश्चन हो आप वहाँ भी हमसे पूछ सकते हैं, ठीक है। बात करते हैं द्वितीय चरण की। तो द्वितीय चरण में क्या है कि नवीन पंजीयन, मतलब ऐसे आवेदक जो पूर्व प्रवेश हेतु पंजीयन नहीं करा सके, ऐसे विद्यार्थी जो पहले जो है प्रथम चरण में फर्स्ट काउंसलिंग में एडमिशन नहीं ले पाए किसी कारणवश, वे जो है शेष चरणों में रिक्त स्थान पर प्रवेश आवंटन हेतु गुणाक्रम अनुसार पात्र होंगे। मतलब फर्स्ट काउंसलिंग में सीटें भर जाएंगी, फिर उसके बाद जो भी खाली सीट रहेंगी उसके लिए जो है सेकंड फेज यहाँ पर है कि आप फिर से फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं और जो है एडमिशन ले सकते हैं। तो यहाँ पर उसकी डेट है सात जून 2023 से बारह जून 2023 तक। समय बहुत कम है, ठीक है। चार से पाँच दिन आपको रजिस्ट्रेशन के दिए जा रहे हैं, उसके बाद चार से पाँच दिन आपको वेरिफिकेशन के लिए दिए जा रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आप देखें कि सेम प्रोसेस है सेकंड काउंसलिंग में भी। आपका ये जो है रजिस्ट्रेशन की डेट अभी हमने आपको बताई दी। इसके बाद जो है वेरिफिकेशन आपका जो होगा आठ जून से पंद्रह जून 2023 तक होगा। साथ ही BPEd MPEd वालों के लिए जो फिटनेस प्रोफिशिएंसी टेस्ट होगा वो भी आठ जून से पंद्रह जून 2023 तक होगा, ठीक है। इसके बाद जो है आपको फिजिकल टेस्ट में कितने मार्क्स मिले हैं इसकी इन्फॉर्मेशन आपको 16 जून 2023 को मिल जाएगी और आपकी मेरिट सूची जो है 17 जून को आ जाएगी। इसके बाद जो है मेरिट एवं वरीयता अनुसार द्वितीय चरण में सीट आवंटन, मतलब कितने विद्यार्थियों ने जो है सीट ले ली है, मतलब जिन्होंने रजिस्ट्रेशन करवाया था उसमें से कितने स्टूडेंट्स को सीट मिल गई है, इसकी इन्फॉर्मेशन बाईस जून को मिल जाएगी, ठीक है। आपकी लिस्ट आ जाएगी कि आपका आपका एडमिशन हुआ है या नहीं हुआ है, ठीक है। इसके बाद आवेदक विद्यार्थी द्वारा प्रवेश हेतु निर्धारित शुल्क का पचास परसेंट भुगतान जो है बाईस जून से छब्बीस जून के बीच आपको करना है। और ऐसे विद्यार्थी जो फीस जमा नहीं करते हैं उनको एडमिशन नहीं मिलेगा और उनका प्रवेश जो है एडमिशन जो है निरस्तीकरण हो जाएगा। और इसकी लिस्ट जो है बारह सॉरी बाईस जून से सत्ताईस जून तक आ जाएगी कि कितने विद्यार्थी को एडमिशन नहीं मिला है और सेकंड काउंसलिंग में भी कितनी सीट जो है कॉलेज में यूनिवर्सिटी में खाली रह गई है, इसकी इन्फॉर्मेशन अट्ठाईस जून 2023 को मिल जाएगी, ठीक है। इसके बाद जो सीटें खाली रहती है उन्हें भरने के लिए थर्ड काउंसलिंग होती है। थर्ड काउंसलिंग में भी सेम प्रोसेस है। यहाँ पर आप रजिस्ट्रेशन करें, कॉलेज सेलेक्ट करें, आपको कौन से कॉलेज में एडमिशन लेना है, कौन सी यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेना है, ठीक है।
इसके लिए जो डेट है थर्ड काउंसलिंग की वो है उन्नीस छः दो हज़ार तेईस से चौबीस छः दो हज़ार तेईस, यानी कि मई का लास्ट सप्ताह और जून का पूरा महीने में आपका जो है first counselling, second, third counselling complete हो जाएगी, ठीक है। नेक्स्ट है वेरिफिकेशन थर्ड काउंसलिंग के लिए, वो है बीस से सत्ताईस जून। और BPED MPED वालों के लिए जो फिटनेस टेस्ट होगा तृतीय चरण में वो होगा बीस जून से सत्ताईस जून और अट्ठाईस जून को जो है आपको पता चल जाएगा कि आपको कितने मार्क्स मिले हैं फिजिकल टेस्ट में। और इसके बाद जो है आपकी मेरिट जो है तीस जून को आ जाएगी और आपको जो है पाँच जुलाई तक थर्ड काउंसलिंग वाले को पाँच जुलाई दो हज़ार तेईस तक जो है आ, सीट मिल जाएगी, ठीक है। आपको पता चल जाएगा कि हमारा एडमिशन हुआ है या नहीं हुआ है, ठीक है, आपको सीट मिल जाएगी। इसके बाद आवेदक विद्यार्थी द्वारा प्रवेश हेतु निर्धारित शुल्क का पचास परसेंट आपको जमा करवाना है। कब तक? पाँच जुलाई से दस जुलाई तक, ठीक है। इसके बाद अगर कोई फीस जमा नहीं करवाता है तो प्रवेश निरस्तीकरण हो जाएगा, उसकी लिस्ट आपको सात जुलाई से ग्यारह जुलाई के बीच मिल जाएगी, ठीक है। थर्ड काउंसलिंग तक की ये प्रोसेस थी। इसके बाद भी अगर कॉलेज यूनिवर्सिटी में सीट खाली रहती है, ठीक है, तो चतुर्थ चरण भी जो है हो सकता है एडमिशन के लिए आपको फोर्थ काउंसलिंग भी देखने को मिल सकती है, ठीक है। पिछली बार भी जो है कॉलेज में सीट खाली रह गई थी, इसके चलते फोर्थ काउंसलिंग भी की गई थी स्टूडेंट्स के लिए, एडमिशन के लिए एक और मौका सभी को मिला था, ठीक है। तो आपको एडमिशन के रिगार्डिंग कोई भी डाउट हो तो आप इस वीडियो के कमेंट में हमसे पूछ सकते हैं।
वीडियो रियली आपके लिए हेल्पफुल है तो एक लाइक तो बनता है।
Okay friends, thank you so much. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।